सविनय नमस्कार। कच्छ भुज स्थित श्रीमती जयश्रीबेन अभय भाई शाह, श्रीमती मौसमी मलय अभय भाई शाह, पौत्र छाना शाह, अक्षत शाह सपरिवार। झारखंड टाटानगर जमशेदपुर स्थित मातुश्री पुष्पाबेन मकानी, श्रीमती वर्षाबेन समीर भाई मकानी, सुपुत्र निलय मकानी सपरिवार। श्रीमती काजलबेन चंद्रेश भाई डोसी, सुपुत्र मितेश डोसी, मयंक डोसी सपरिवार की ओर से आज का संदेश। रख भरोसा खुद पर, क्यों ढूंढता है फरिश्ते? पंछियों के पास कहाँ होते हैं नक्शे, फिर भी ढूंढ लेते हैं रास्ते। मदर टेरेसा को पत्रकार खुशवंत सिंह ने प्रश्न किया, कुष्ठ रोगियों का कुष्ठ रोगियों को स्पर्शने से आपको चेप लगने का भय नहीं लगता? आपको चेपी रोगियों को स्पर्शने का अभ्यास कैसे हुआ? मदर टेरेसा ने कहा, मैं सब में यीशु का परमात्मा को देखती हूँ। मेरे को सब में यीशु दिखाई दे रहा है। यीशु पर की श्रद्धा, परमात्मा की प्रति श्रद्धा मेरे को निर्भय बनाया, इसलिए रक्तपित्त कुष्ठ रोगियों को स्पर्शने से मेरे को भय नहीं लगता। ईश्वर के प्रति श्रद्धा निर्भय बनाती है। ऐसी श्रद्धा की एक बात मैं यहाँ शेयर करता हूँ। आठ साल का एक बच्चा एक रुपये का सिक्का मुट्ठी में लेकर एक दुकान पर जाकर कहा, क्या आपके दुकान में ईश्वर मिलेंगे? दुकानदार ने यह बात सुन सुनकर सिक्का नीचे फेंक दिया और बच्चे को निकाल दिया। बच्चा पास की दुकान में जाकर एक रुपये का सिक्का लेकर चुपचाप खड़ा रहा। ए लड़के, एक रुपये में तुम क्या चाहते हो? दूसरे दुकानदार ने भी भगा दिया।
लेकिन उस अबोध बालक ने हार नहीं मानी। एक दूसरा दुकान से दूसरी दुकान, दूसरी से तीसरी, ऐसा करते करते कुल चालीस दुकानों के चक्कर काटने के बाद एक बूढ़े दुकानदार के पास पहुँचा। उस बूढ़े दुकानदार ने पूछा तो बालक ने कहा, आपकी दुकान से ईश्वर मिलेगा? यह अबोध बालक की बात सुनकर बूढ़े दुकानदार ने कहा, तुम ईश्वर को क्यों खरीदना चाहते हो बेटा? क्या करोगे ईश्वर लेकर? पहली बार एक दुकानदार के मुँह से यह प्रश्न सुनकर बच्चे के चेहरे पर आशा की किरणें लहराई। बच्चे ने सोचा, लगता है इसी दुकान पर ही ईश्वर मिलेंगे। बच्चे ने बड़े उत्साह से उत्तर देते कहा, दादाजी, इस दुनिया में माँ के अलावा मेरा और कोई नहीं है। मेरी माँ दिन भर काम करके मेरे लिए खाना लाती है, मेरे लिए सब कुछ करती है और मेरे लिए माँ ही सब कुछ है। मगर अब मेरी माँ अस्पताल में है। अगर मेरी माँ मर गई तो मुझे कौन खिलाएगा, मेरी संभाल कौन रखेगा? और दादाजी, डॉक्टर ने कहा है कि सब अब सिर्फ ईश्वर ही तुम्हारी माँ को बचा सकते हैं। क्या आपके दुकान में ईश्वर मिलेंगे? दादाजी ने बच्चे की मीठी भोली बातें सुनकर कहा, हाँ बेटा, मिलेंगे। कितने पैसे हैं तुम्हारे पास? दादाजी, मेरे पास सिर्फ एक रुपये है। बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, एक रुपये में ही ईश्वर मिल सकते हैं। दुकानदार बच्चे के हाथ से एक रुपये लेकर उसने पाया कि एक रुपये में एक गिलास पानी के अलावा बेचने के लिए और कुछ भी नहीं है। इसलिए उस बच्चे को फिल्टर से एक गिलास पानी भर कर दिया और कहा, यह पानी पिलाने से ही तुम्हारी माँ ठीक हो जाएगी। अगले दिन कुछ मेडिकल स्पेशलिस्ट उस अस्पताल में गए। बच्चे की माँ का ऑपरेशन हुआ और बहुत जल्द ही वह स्वस्थ हो उठी। डिस्चार्ज के कागज पर अस्पताल का बिल देखकर उस महिला के होश उड़ गए। डॉक्टर ने उन्हें आश्वासन देकर कहा, टेंशन की कोई बात नहीं है, एक वृद्ध सज्जन ने आपके सारे बिल चुका दिए हैं, साथ में एक चिट्ठी भी दी है।
महिला चिट्ठी खोलकर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मुझे धन्यवाद देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको तो स्वयं ईश्वर ने ही बचाया है। मैं तो सिर्फ एक जरिया हूँ। यदि आप धन्यवाद देना ही चाहती है तो अपने अबोध बच्चे को दीजिए, जो सिर्फ एक रुपये लेकर ना समझो की तरह ईश्वर को ढूंढने निकल पड़ा। उसके मन में यह दृढ़ विश्वास था कि एकमात्र ईश्वर ही आपको बचा सकते हैं। विश्वास, श्रद्धा उसी को ही कहते हैं। ईश्वर को ढूंढने के लिए लाखों करोड़ों रुपये का दान जरूर करे और भी पूजा पाठ, भजन, कीर्तन अवश्य करे, स्वाध्याय जप तप जरूर करे। यह सब करने के बावजूद यदि मन में अटूट विश्वास, श्रद्धा हो तो वे एक रुपये में भी मिल सकते हैं। एक विचारक ने कहा, आफतों के बीच में नम्र आदमी संपूर्ण शांत रह सकता है, क्योंकि वो दुनिया पर नहीं भगवान पर श्रद्धा रखता है। सबसे श्रेष्ठ धन है श्रद्धा। आस्था होती है तो असंभव काम को संभव करती है। या तो आत्मश्रद्धा होना या तो परमात्मा की श्रद्धा होना। डॉक्टर की दवा से ज़्यादा श्रद्धा आस्था का बल काम करता है। आस्था वाले ही स्वास्थ्य का लाभ कर, लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बिना आस्था वाला स्वास्थ्य का लाभ प्राप्त नहीं कर सकते। आस्था बहुत बड़े बड़ा काम करती है। आस्था के क्षेत्र में चमत्कार बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ा श्रद्धा का महत्व है। एक गुजराती चिंतक ने कहा है, હે અર્જુન, તું મારે શરણે આવ અને બીજું બધું ભૂલી જા. આમ માત્ર કૃષ્ણ ભગવાન જ કહી શકે. બીજો કોઈ આવું કહે અને તમને શરણાગતિ સ્વીકારવાનું કહે તો તે ગમે તેવા મહાત્મા હોય તો પણ તેને માની શકાય નહીં. જે મહાન પુરુષો તમારો આત્મવિશ્વાસ વધારે અને પોતાની સ્વયં નિજ શક્તિ ઉપર આધાર રાખવાનું કહે તે જ માણસ મહાન છે. એવા ધર્મ નેતામાં જ વિશ્વાસ મૂકજો જે તમારી પોતાની જ તાકાત પર વિશ્વાસ રાખવાનું કહેતા હોય. માનવીએ કદી પણ પોતાને નિરાધાર, લાચાર ન સમજવો જોઈએ.
અને માનવી માટે કોઈ પણ વાત અશક્ય નથી, કારણ કે ઈશ્વર માટે કોઈ વસ્તુ અશક્ય નથી. અને ઈશ્વરના વિચારો જ્યારે આપણામાં હોય ત્યારે આપણે લાચાર કેમ હોઈએ? અને છેલ્લે, શ્રદ્ધાનો હો વિષય તો પુરાવાની શી જરૂર છે? નહીં તો કુરાનમાં ક્યાં પેગમ્બરની સહી છે? જય હો પીર બડા કે ઈમાન બડા.